आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
अगर हम यहाँ देखें तो जो हमारा क्वेश्चन है वो असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है। तो इसमें जो असर्शन की स्टेटमेंट है वो हमारे कह रही है achenial fruits are single seeded fruits. तो हम कह सकते हैं ये स्टेटमेंट हमारी सही है, क्योंकि जो हमारे Achenial फ्रूट्स हैं ये हम कह सकते हैं अकेन है, वो हमारे किस में आते हैं, ये हमारे आते हैं under indehiscent fruits. And indehiscent fruits हमारे किसके अंदर आते हैं, जो हमारे इनडेहिसेंट फ्रूट्स हैं ये हमारे आते हैं अंडर सिंपल ड्राई फ्रूट्स। हमारे सिंपल फ्रूट्स होते हैं उसके भी दो टाइप होते हैं, simple dry and simple fleshy. उसमें जो ड्राई होते हैं उसके अंडर जो सब टाइप है इनडेहिसेंट, उसमें हमारे एकेन आते हैं। एंड अगर हम बात करें हमारे एकेन फ्रूट्स की, तो हमारे एकेन फ्रूट्स में क्या होता है कि जो हमारे एकेन फ्रूट्स होते हैं, एक तो वो हमारे क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं, ड्राई होते हैं एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली वो हमारे वन सीडेड होते हैं। तो इसलिए हमारी ये स्टेटमेंट सही है। अब अगर हमारी जो आगे स्टेटमेंट है वो हमारी रीजन की स्टेटमेंट हमें क्या रही है, capsular fruits are multiseeded fruits. तो ये हम कह सकते हैं हमारी स्टेटमेंट सही है। क्यों? क्योंकि जो Capsular फ्रूट्स होते हैं वो भी हमारे सिंपल ड्राई फ्रूट्स में आते हैं, लेकिन जो Capsular फ्रूट्स हैं वो हमारे आते हैं अंडर डेहिसेंट। ठीक है, तो ये दो तरह के हमारे हो गए, डेहिसेंट फ्रूट्स के अंडर आते हैं। और जो ये हमारे Capsular फ्रूट्स होते हैं, Capsular फ्रूट्स हमारे हम कह सकते हैं वो ड्राई होते हैं and most importantly multi seeded होते हैं, मतलब इनमें बहुत सारे सीड्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी सही है। तो अगर हम देखें हमारी असर्शन एंड रीज़न दोनों ही स्टेटमेंट सही है, लेकिन जो रीज़न है वो असर्शन को डिफाइन नहीं कर रहा है। सो हम कह सकते हैं हमारे क्वेश्चन का आंसर होगा option B. Assertion and reason both are true but reason is not the explanation of assertion.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।